हादो गाइज क्या आप भी कुछ इस तरीके का इमेज जनरेट करना चाहते हैं सिर्फ एक मिनट में जो की बनाय गया है पिक्सार्ट प्लस लाइट रूम की मदद से इस इमेज को बनाना बहुत ही आसान है इस इमेज को बना कर आप भी अपने इस्टाराम पर अप्लोड कीज और अच्छा घासा भी उपा सकते हैं सिर्फ तीन दिनों में तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं बिना कोई देरी के पहले स्टेप में आपको उपन करना है पिक्सार्ट अप्लिकेशन यह जो भी मैं अप्लिकेशन इसमें यूज करूंगा यह आपको मेरे टेली डाम पर मिल जाएगा महां से आप इसली डाउनलोड कर लीजेगा इडिट आफ फोटो पे क्लिक करके आपको जिस इमेज के उपर बनाना है उस इमेज को यहां पर सिलेट कर लेना है मैं सिलेट कर लेता हूं जैसे कि मैं इस वारे इमेज के उपर बनाना है मुझे एड करना है ब पर क्लिक करके यहां पर बैक्ग्राउंड को रिमोव कर लेना है पहले यहां पर बैक्ग्राउंड रिमोव हो जाने बाद यहां पर जो बैक्ग्राउंड कलर के बगर में बैक्ग्राउंड का अप्टन है इस पर क्लिक करके यहां पर जो भी बैक्ग्राउंड यहां पर लगा जाना है उसके बार यहां पर आपको SIMPLE फोटो को कि अर्जेस्ट कर लेंगां मैं जैसे की कर रहा हूं यहां पर कुछ इस तरीके का image यहां पर मैंने अर्जेस्ट कर लिया है उसके बाद यहां सही के निसान पर क्लिक कर लेना है आपको उसके बाद यहां पर टूल्स वाल या उप्सन पर क्लिक करके यहां पर जो स्ट्रेच का उप्सन दिखाई दे रहा है इसके उपर क्लिक करके यहां पर आपको थोड़ा बाल को यहां पर सही कर लेना है जैसे मैं सही कर ला हूं अपने फोटोगी साथ आप यहां पर इसे कर लिज्ट कर लिजिए गा उसके बाद डन कर दीजिए उसके बाद यहां पर इमेज्ट को मिल जाएगा वहाँ से आप डाउनलोड कर लीजेगा उसके बाद में एक यहाँ पर प्री सेट का लिंक भी मैं ने współpris het k Windows कर लिजेगा डाउनलोड कर लेने बाद यहां पर पर सिंपल 3.5 ऑलेÓपसन पिक्लिक करके यहाँ पे copy setting पे click करके यहाँ पे click कर लिजेगा यहाँ पे setting पूरी copy हो जाएगी उसके बाद जिस भी image पे आपको बनाना है उस image को click करके यहाँ पर 3.ology option पे click करकर यहाँ पे paste और आप्सन पे click कर देना है यहाँ पे देखिए हमारा एक बार में पूरा यहाँ पे लग गया है फोटो इडिट हो गया है उसके बाद यहाँ पर आपको अगर कलर भी एजिस्ट करना है यहाँ पे इडिट वाले option पे जाकर यहाँ पे आटो वाले option पे click कर देजेगा आपके फेस की हिजाब यहाँ पे फोटो भी फोटो में color adjust हो जाएगा इसके बाद three dot वाले option पे click करके यहाँ पे save copy to device इसके उपर click कर लिजेगा यहाँ पे हमारा फोटो बन के तयार हो चुका है आपको फोटो दिखा देता हूं मैं यहाँ पे दिखिए हमारा फोटो कुछ इस त थैंक्स पर वाचिंग और टेकर बुट बुट बाए